नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ विजेता घोष। भागलपुर के कई प्रत्याशियों का नामांकन हुआ रद्द, रानी चौबे ने पकड़ा सर। बिहार में दूसरे चरण के नॉमिनेशन की प्रक्रिया का शुक्रवार को समापन हुआ। आखिरी दिन भागलपुर विधानसभा से 13 प्रत्याशियों ने अपना नामांकन दर्ज करवाया। इसके साथ ही सभी प्रत्याशी अपने अपने विधानसभा क्षेत्र से चुनावी प्रचार में जुट गए। वहीं बड़ी खबर की माने तो आज स्क्रूटनी की प्रक्रिया में ही भागलपुर के 9 प्रत्याशियों के पत्ते कट गए। जी हां, नामांकन समाप्त होने के बाद ही उसके अगले दिन ही स्क्रूटनी की प्रक्रिया में सारे डॉक्यूमेंट्स ना होने के कारण या कुछ एक फॉर्म गलत भी भरे जाने के कारण उन्हें चुनाव से बाहर निकाल दिया गया। और इसमें पहला कंफर्म नाम उनका आ रहा है जिसने कहा था कि उनके चुनावी मैदान में आने से कई चर्चित उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो जाएंगी, लेकिन वे खुद नामांकन की ही बाधा पार नहीं कर पाई। जी हां, हम बात कर रहे हैं रानी चौबे के बारे में, जिन्होंने कई जगह यह दावा किया था कि उनके नॉमिनेशन में आने से कई प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो जाएंगी और ये बयान रानी चौबे ने काफी आत्मविश्वास से दिया था। लेकिन जमानत जब्त करना तो दूर की बात है, इनका तो नॉमिनेशन से ही पत्ता कट गया। अब देखना यह है कि इन 9 प्रत्याशियों का नामांकन रद्द होने के बाद चुनाव में क्या असर पड़ेगा और कितने लोग अभी मैदान और छोड़ के भागेंगे। हालांकि नाम वापसी की तिथि 19 अक्टूबर तक है, जिसके बाद ही ये तय हो पाएगा कि अंतिम तौर से कितने प्रत्याशी चुनाव में दिखेंगे। इस खबर में बस इतना ही। देखते रहिए SILK TV. अगर ये video आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो इसे फॉलो करें और अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें।